So hi guys, आज बात करने वाले हैं Poco smartphone brand के बारे में जो कि Xiaomi का sub brand है अब ये launch करने वाले हैं एक नया smartphone जिसका नाम होने वाला है Poco M3 Pro 5G smartphone जी हाँ ये 5G होने वाला है और काफी powerful भी होने वाला है जिसमें आप easily gaming वगरा कर सकते हैं और guys, इस phone की picture leak हो चुकी है जो कि आप वीडियो में देख सकते हैं और इस phone की picture को देखके मुझे ऐसा ने लगा ये cheapest 5G smartphone होने वाला है क्योंकि इस phone का design काफी unique देखने को मिला है और तो और इस phone की confirm specification, price और launch date सामने आ चुकी है तो आज बात करेंगे इसी smartphone के बारे में, जानेंगे इस phone में क्या कुछ है खास, अगर आप भी जाना चाहते हैं तो बने रही हमारे साथ तो चलिए guys, सबसे पहले बात करते हैं इस phone के display के बारे में तो इसमें आपको 6.5 inches की full HD plus LCD display देखने को मिलने वाली है जिसमें आपको 90 Hz का refresh rate देखने को मिलने वाला है और तो और इस phone में आपको 500 nits की peak brightness देखने को मिलेगी और इस phone में मिल जाता आपको top center control display selfie camera अब आगे बात कीजाए इस phone के performance के बारे में तो इसमें मिल जाता आपको MediaTek का Diamond City 700 वाला SOC जो की 5G है और काफी powerful भी है और वहीं बात करें इस phone के GPU के बारे में यानि graphic card के बारे में तो इसमें मिल जाता आपको Mali G57 MC2 वाला GPU अब बात कीजाए इसके RAM और storage के बारे में तो इसमें आपको 2 variant देखने को मिलने वाले हैं पहला वेरिंटों का 4GB RAM, 64GB storage और दूसरा वेरिंट होने वाला है 6GB RAM, 128GB storage जो की UFS 2.2 storage के साथ होने वाला है और बात करें POCO M3 Pro 5G smartphone के camera के बारे में तो इसमें आपको 48MP, plus 2MP, plus 2MP का triple rear camera देखने को मिलने वाला है और बात करें इसके camera features के बारे में तो इसमें आपको digital zoom, auto flash, face detection, touch to focus जैसे camera feature देखने को मिलने वाले हैं और बात करें स्पून के front camera के बारे में तो इसमें आपको 8MP का top center punch hole display selfie camera देखने को मिलने वाला है तो चले गाइस अब बात करते हैं स्पून के battery के बारे में तो भी यह smartphone एक दिन पूरा अराम से चल सकता है और तो इस phone में आपको 22.5 watt का fast charger भी मिल जाता है जो कि काफी कमाल के बात है और इस phone मिल जाता आपको type C port, 3.5 mm audio jack, side mounted fingerprint scanner और आगे बात करें इस phone के custom UI के बारे में और वहीं बात करें इस phone के price के बारे में तो इस phone को जो base variant है 4GB RAM 64GB storage वाला वे रेंट उसका price होने वाला है 14,999 रुपीस और गाइस मुझे ऐसा लगता है कि Poco ने हर बार की तरह इस बार भी काफी अच्छा काम किया है कम price भी है और काफी अच्छा smartphone भी है थैंक यू